नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ, अगर आपके पास poco m2 है, m3 है या कोई और मॉडल है पोको का, तो यहाँ पे आप ये जो auto change wallpaper है या फिर एम आई ग्लांस है, ऐसे स्लाइड करने पे आपको अलग-अलग पिक्चर्स देखने को मिलती है ना जब भी अनलॉक करते हैं तो, तो इसको आप कैसे टर्न ऑफ कर सकते हैं या फिर कैसे इसको लगा सकते हैं। तो दोनों सेटिंग यहाँ पे आपको बताने वाली हूँ, ऑन की भी ऑफ़ की भी। तो इसके लिए आप यहाँ पे स्क्रीन पे चले जाएंगे सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे आपको लॉक स्क्रीन का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, आप इस पर क्लिक कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे आपको ग्लैंस फॉर एम आई का जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करना है और इसको यहाँ से टर्न ऑफ कर देंगे और श्योर पे क्लिक कर देंगे। ठीक है, तो ये ऑफ हो चुका है। इसके बाद आप यहाँ पे बैक कर देंगे। अब यहाँ पे आप स्क्रीन पे ऐसे क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं जो डिफ़ॉल्ट wallpaper है सिर्फ वही दिख रहा है, बाकी यहाँ पे ग्लैंस आपका रिमूव हो चुका है। अगर लगाना है तो वहीं से जाके आपको उसे ऑन रखना है। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।